Hey friend, welcome back to my channel, please do like, share, subscribe करना, बिलकुल ना भूलना, ऐसे ही latest update वीडियो जानने के लिए मेरे चैनल को क्लिक करो, subscribe करो, जिससे आपको ऐसे ही new new update मिलते रहे, और new new interesting drama series आप सबको मिलते रहे, तो चलो start करते हैं, वीडियो, don't skip my video Hey friend, welcome back to my channel, please do like, share, subscribe करना, बिलकुल ना भूलना, ऐसे ही latest update वीडियो जानने के लिए मेरे चैनल को क्लिक करो, subscribe करो, जिससे आपको ऐसे ही new new update मिलते रहे, और new new interesting drama series आप सबको मिलते रहे, तो चलो start करते हैं, वीडियो, don't skip my video Hey friend, shoot की शुआत में, जिया रो रही होदी, जहां डाक्टर बोलता है, इस तरीके से तुम रो मत, रोती भी तुम अच्छी नहीं लगती हो, और वो उसे दिलासा देता है, उसका हाथ पकार कि कि सब ठीक हो जाएगा, don't worry यहां पर कहती है, I hope so, दूसी दर देखने को मिलेगा, लूयान को, जहां अपने दिमाइगों प्लानिंग कर रही होती है, तब ही यहां पर कहती है, मेरे स्टमक बहुत जादा पेनूरा कहीं, मेरे बेबी को कुछ ना हो जाए, देखो ने, जिया ने पुश किया है, मेरे ब पती चलती है, कि मतलब फूल का और लूयान का भी रिलेशन्च पैसा हो चुका कि उन दोनों के बीच में एक बेबी भी है, अब वो बिचारी क्या करे, यहां पर वो कुछ नहीं बोलती है, अपने बच्चे को तो खोई चुकी है, यहां पर जो रहती है, फ्रेंट सर्वें जहां वो गिरा देती है, जान बुच के और यहां पर वो बोलती है, देखी, मैं दे रही थी, और इसने मुझे जादे धका दिया, मतलब उल्टा ही जिया के उपर विलेशन्च सारे लोग घर का नौकर तक ने भी जिया को नहीं छोड़ा है, फ्रेंट यहां पर कहता है, त उसे बंद करवा देता है, जिया को रूम में, जहां बिचारी जिया, रूम में बड़ी भी होती है, जहां फू आता है अंदर, उसको घसिटावा लेके जाता है, बिट पर और कहता है, कि यह सब जो तुम करती हो, क्या तुम्हें अच्छा लगता है, यह बात बताओ, तो कन्फूजन होती है, मिसल अंडल स्टैंडिंग इतनी हो जाती है, कि पोछो ही मत, तो यहां पर कहता है, ठीक है, अभी मैं तुम्हें बताता हूँ, जहां बिचारी जिया के साथ, अगें वो एक दम से उसके साथ, फोर्स फूली, इंटिमेट होनता है, जहां जिया मना क करती है, प्रेसिजन्ट फूल को, लेकिन नहीं बाहर से यह सारी आवाज लूयान सुन लेती है, जहां लूयान को काफी गुस्सा आ रहा था, कि काम तो उसने ही करवाया था, यहां कुछ और ही हो गया है, इधर वो सो जाती है, तब ही यहां पे फूली उसे सोने देता है, यहां पे कहती है, मैं खूनी इंसान लों के साथ नहीं खाती हूँ, और वो लों को मैं अपनी फैमिली नहीं बनाती हूँ, लूयान कहती है, कि देख रहे हो न, जिया, तुम ऐसा मत करो, क्यों तुम प्रसिजन्ट फूल का हमेशा गुस्सा दिलाती हो, मतलब फूल का संप जाता है, कहीं उसका बच्चा मरना जाए, जली से लूयान को कहता है, हॉस्पिटर लेकर जाने के लिए यहां पे सर्वेंट है, उसको भी काफी कसके चोटे आई थे, वो बोलती है, कि यह सब जिया ने जान बुच के किया है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी, कि वो बेबी कर जाता है, मतलब इस तरीके से बेरामी से बिचारी जिया कहती है, इसमें भी क्या मेरी ही गलती थी, यहां पे कहता है, क्योंकि तुम चाहती नहीं हो, मेरा कोई ए बेबी हो, इसी वज़े से तुम ऐसा करती हो, हमेशा, यहां पे कहती है, तुम जान बुच के जो भी किया है तुम समझ रहे हो, क्यों नहीं समझते हैं तुम मेरी बात यहां पे कहता है, मैंने तुम्हारी बात बहुत सुन लिया, समझ लिया अब मुझे कुछ नहीं समझना है, जहां बोलती है सर्विन यह सब तुझ जिया नहीं किया था मैंने देखा था कार के पहले वो गई थी और वो कुछ कर रही होती है जहां बोलती है लूईयन मेरा बेबी मेरा बेबी लॉस हो चुका है यहां पर वो बोलती है कैसा कुछ नहीं होगा सब ठीक हो जाएगा डोंट वरी यहाँ पर डॉक्टरों से लेके जाते हैं जहाँ वो कहता है सब ठीक है बस तुम्हें स्ट्रॉंग बनना है यहाँ पर लुयान का जो है फ्रेंट मिस्कारिज हो चुका होता है उस एक्सेलिंग के वज़े से जहां वो जाती है और कहती है कि इसमें तुमने ही किया है मुझे क्यों आई है जो यहाँ से काफी तेज बारिश हो रही होती है फ्रेंट यहाँ पर बोलती है मुझे बात करनी है फूर से लेकिन फूर से मिलने ने देती है लुयान जान बुझके और उसके हाथ कुछल देती है और उसे बहुत जादा मारती है ऐसे फ्रेंट जिया को प्रॉब्लम की वजे से जहां बोलती है कि निकल जो यहां से तुम्हें कभी भी फू नहीं मिलेगा तब ही वहां से फू आता है तो बात को पलड देती है लू यह कैथा इतनी बारश मोटा, यहां पे वो बोलती है, यह पैसे मांग रही थी, तो मैंने कहा कि पैसे नहीं है, जब तुम्हारा कोई रिष्टा ही नहीं है फो के साथ तो यहाँ पे वो कहती है जी यह यह सब जूट बोल लिए है मुझे पैसों से कोई भी मतलम नहीं है मुझे सिर्फ तुमसे बात करनी थी यहाँ पे कहता है मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है इतना कहा कि वो वहाँ से चला जाता जाँ जाए जा, कॉल करती है डाक्टर को कि उसकी तबन다 बहुत जादा, खाला बाहब है, निक सीन में डाक्टर से हॉस्पिटर आडमिट करता है, हूछ में बोलता है, तुम्हारी एज फ्द्म भी क्या है, तुम्हारी एज इतनी कम है, फिर तुम एतना क्यों बरदाश कर रही हो तभी वहां आ जाता है और कहता है तुम मेरी वाइफ को क्या बोल ले थे यहां पर कहता है अगर आप इसके हजबेंट हो तो सिरियसली एक बात सुन लो इसका हार्ड डैमेज हो चुका है क्योंकि इसके वाइलेंट की वज़े से इतना मारपिट होने क्यों वज़े से और आप एक हजबेंट होके अपनी वाइफ को प्रोटेक्ट नहीं कर पारें अगर इसे कुछ भी होता है जिसके जिरिसमेदार आप होगा क्योंकि यह बैडली इंजूर्ट इंटर्नल पूरी है समझ में आ रही है आपको मेरी बात जहां बोलता है ठीक है म 10 साल से चल रहता और वो जो बेबी था वो लू यान के बॉइफरेंड का था और नाम उसने फूका रख रख दिया जहां यह सब चीज़ जिया सुन लेती है लेकिन फ्रेंड जिया तो बेवकूफ है पकरी तो जरूर जाएगी इतना असानी से तो सब कुछ नहीं होगा लू यान का बॉइफरेंड देखता है कोई है और उसे पकर लेता है और पकर के जिया को अंदर लेके जाता है यहां पर कहता है जोरी चुपके हम लोगों की तुम बाते सुन रही थी एक तैसे ठीकी करता है यहां पर कहती है तुम्हें जो करना करो मैं जा रही हूँ वो ब आजान जी आ, काफी हाथ पर मारती है कि नहीं, उसके साथ ऐसा ना करें, लेकिन यहां पे फिल्म बनदा तो तैयारी नहीं थे तभी आता है, तुझे जहां लुयान का काफी डर से हालत खराब था कि वो उसके बर्फरिंग के साथ क्या करे है कि यह से वो जान से नहां मारते आगे क्या हो पर यह जानेंगे नेक्स अपिसोड में